हेलो फ्रेंड्स, आज हम बनाने वाले हैं साबूदाना डेजर्ट। सबसे पहले हमें चाहिए सब्जा सीड्स। अब हम इसमें डाल देंगे एक कप पानी और इसे 15 से 20 मिनट तक भीगने देंगे। अब एक कढ़ाई में डाल देंगे दो कप दूध। अब इसमें डाल देंगे one fourth cup milk powder. पहले इसे अच्छे से मिला लेंगे, उसके बाद फ्लेम को ऑन करेंगे। अब हम इसे मीडियम फ्लेम पर चलाते हुए गाढ़ा होने देंगे। तीन मिनट के बाद इसमें डाल देंगे वन फोर्थ कप चीनी। अब हम इसे तीन से चार मिनट तक इस तरीके से चलाते रहेंगे। जब ये देखिए इसमें इस तरीके से अच्छा सा उबाल आ जाएगा तो बस हम गैस को बंद कर देंगे और इसे ठंडा होने देंगे। अब एक कढ़ाई में डाल देंगे वन थर्ड कप साबूदाना। अब इसमें डाल देंगे दो कप पानी। अब इसे मीडियम फ्लेम पर चार से पाँच मिनट तक पकने देंगे। अब हम गैस को बंद कर देंगे और इसे छान लेंगे। दूध भी ठंडा हो गया है। अब हम इसमें साबूदाना को ऐड कर देंगे। अब हम इसमें कुछ फ्रूट्स ऐड करेंगे। तो यहाँ पर जो भी फ्रूट्स आपको पसंद आते हैं वो आप ले सकते हैं। यहाँ पर आप इस चीज़ का ध्यान रखें कि बहुत खट्टे फ्रूट्स हम यहाँ पर यूज़ नहीं करेंगे। अब हम सारी चीज़ों को मिला लेंगे। अब इसमें डाल देंगे कुछ बारीक कटे हुए काजू, थोड़े से बादाम और कुछ चॉप किए हुए पिस्ता। अब हम अपने डेजर्ट को सर्व करेंगे। तो सबसे पहले हम ग्लास में डाल देंगे दो चम्मच सब्जा सीड्स। अब हम इसमें ये डेजर्ट डाल देंगे। तो ये हमारा साबूदाना डेजर्ट बनके तैयार है। वीडियो पसंद आए तो इसे लाइक करें, शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करें।